सरण पड़ा में आपुके माधब नाथ मुकंद विजे पताखा पूर्ण हो करिये पूरो छंद विजे पताखा हाथ में करिये पूरण छंद कि आदब चंद सरण लई तेरी और नाथ दसायों हो रही जैसे गाए सिंग ने तेरी आज सबाक बीच नाथ इस दास कुली जो हेरी कैसे दर्द हुआ द्रोपत जब गेवर तुम को तेरी नाथ अब करो नहीला हर्दे में यही कशीला सरण में पड़ो तुम्हारे ओ लीजे खबरी दोहर का वाले यह सुदा के नाथ तुम्हारे लीजे खबर दोहर का वाले यह सुदा के नाथ तुम्हारे कि मेरे नोजबंशाथी आदर के योग बुजर्ग प्यार करने योग बच्चे सीता अमसिया और सावित्री जैसी भूम्हारे पलने बाले आज यहां उपस्तत मात्र शक्ती आप लोगों के सामने राठो और केशिट के माद्रिम से द्रोपती चीरहरण की पवित्र गाथा प्रैस्तुत करता हूँ जिससे आपको यह पता लगेगा की बास्तम में कारण करके हुआ था जिसमें जाने कितनी ललाएं कितनी माताएं इनकी गोदियां सुनी हो गई थी दोस्तों अज्शुमेद में यज्ज जिससे में हुआ है अज्शुमेद यज्ज में सभी ये कॉर्बा जाते हैं द्रियोधन किसी जगे पर फिसल के गिर जाता है तो द्रोपती के मूँ से एक शब्द निकला था कि अंधा के अंदेव हुए दोस्तों जो काम गोली नहीं कर सकती है औरत की बोली में वो पॉज़न वो जहर होता है कि मर्द का सारा सरीर विशेल हो जाता है इधर तो पटक लगी है द्रियोधन को इधर द्रोपती ज़रोका से कह रही कि अंधा के अंदेव हुआ बोट जलन और उस पर ताना कर गई आगसी गोले पर बिजली गई तूट बिचारों पर बरची चल गई तिफ़ा बोले पर बिजली गिर गई बिचारों पर कैंटी चल गई थपोले पर बिजली गिर गई बिचारों पर कैंटी चल गई थपोले पर दोस्तों जिरियोधन की आँखों में लोह उतर आया और अपनी मुठ्थियां भीद के कहने लगा पंचाली दोपती दोपती होश में तू आ जाए ऐसा तो समय वो आएगा ये रंग भंग हो जाएगा ये हसना तुझे दुआएगा अरे दोपती जिस गमंदो गरूर में तूने ये सब्द कहे हैं और तू हस रही है जब में फिसल के गिर पड़ा पर कटी अरे खामाच रहे अब तेरी हसी मित्रा नहीं ये आथो पहरा नाम मेरा तो नंगो सबा में ना कर दाओ तो दिरियो धन नाम मेरा तो नंगो सबा में ना कर दाओ तो दिरियो धन नाम मेरा तो नंगो सबा में ना कर दो तो दिरियो धन नाम मेरा खुले सब्दों में कुर्पत कहने लगा औरी कमीनी औरत में फिसल के गिर पड़ा तो तू कह रही के अंधा के अंधेव हुए किसी दिन इस अंधे के फंद में तू जरूर पड़ेगी तेरी हशी मिटाना ही मेरा आठो पहर काम है अगर मैंने भरी सबा में तुझे नंगा न कर दिया तो मैं उस अंधे कभेता नहीं दोस्तो ये मैंने बताया तुमें कुछ विद्वानों ने ये कहा है कि यॉरत के आता है लेकिन नी धराम हो गई करण के पास जित समय पहुंचा तो अंग्र अच्छ करण जो है कहने लगा कि कहिए राजन एक दम से आंखों में आशु भर के दिरियोधन कहने लगा अरे अंग्र अच्छ करण हमें राजा न कहो मैं भला राजा कहा हूँ राजा तो वो धर्म राज है तो करण कहने लगा अरे महाराज अरे जा बड़े बड़े राग जुड़े तो धपली का बाजा क्या होगा आपके सामने धर्म राज बो भुकर राजा क्या होगा महराज जहां बड़े बड़े रसीले राग हो वा धपुली का बाजा कहीं काम करता है तुमारे देशे भीर के सामने धर्मराज भूकर राजा हो जाए हो गए उसकी निगामे मगर मेरी निगामी नहीं तब तक सकुनी आ गया हो कहने लगा भांज सिरी धर्मराज के गीत गारे हो द्रियोधन आँखों में आशी उबर के कहने लगा मामा सिरी मालुम है दुरुपती ने मेरा कितना अपमान किया है मामा तुम्हारे पास ही वो मरहम है कि ये घा उबर जाए सकुनी कहने लगा चिंता मत करो भांजर सिरी हमारे हाथ में पांसे नहीं है सेना है अगर महराजा इदुष्टर को जुआ के लिए अगरी कर लिया जाए मैं सारा फांसा पदल देंगे दोस्तों ये चांडाल चोकडी ने सला मिलाई चाचा बिदुर को भुला करके दिल्ली के लिए भेज दिया दिल्ली से धर्मरार रनवाज चेहित पांचों पंडवा आ जाते हैं हस्तनापुर में देश विदेश के जुआरी खटे हैं लाखो की दिवालिया निकल गए लाखो सेथ बन गए गली गली द्वार द्वार पे जुआ हो रहा है धर्मराज का सिविर बाहर लगा हुआ है द्रियोधन रनवाज सेहित जाकर के मिलता है भानमती द्रियोधन की पत्नी सिर्फ रह जाती है द्रोपती के पास सब रनवाज लोट आता है चार दिन तक धर्मराज जुआ में समलित नहीं हुए अपने गुर्बरंदों से मिलते रहे पिता मा भीसम के पाक जिस समय महाराजा धर्मराज गए आँखों में आस हुआ गए और रोकर के धर्म बोले बेता हां कैसे आए चांडाल चोकरी में कैसे आए महाराज अभी तुम कह रहे बेटा जट चांदा चोकरी में तुम क्यों आ गए ओ बेटा ओ बेटा ओ बेटा कैसे आई गए जट चांदा ले चोकरी में कैसे पस गए क्या कोई मिलो नहीं कोई बहाना क्या कोई मिला नहीं कोई बहाना यहां कपट के जाल बिछाए हैं कैसे आई गए कैसे आई गए चंदाल चोकरी में कैसे आई गए पेतामा भीस में कहने लगे बेटा तुम्हें कोई बहाना नहीं मिला अरे यहां तो धूरतों की सारे बिछ रही हैं और कहीं तुम्हारा बंटा धार न हो जाए आँखों में आशु बरके धर्मराज कहने लगे पूज बाबा इस बाहने से आपके दर्सन हो गए गुरु द्रोन को भी प्रणाम किया लेकिन द्रोन ने भी दो आशु दे करके यही पूछा कि है बेता भी इस भक्त तुम्हें या नहीं आना चाहिए याद रहे दोस्तों चौछे दिन जाकर के जिस समय धर्मराज शार में पहुँचे हैं एक तरफ धर्मराज आशन पर बैठ गए और दूसरी तरफ द्रियोधन ने सकुनी पिठाल दिया धर्मराज कहने लगे राजा राजा का जुआ होगा द्रियोधन कहने लगा आप हमारी जगे पर मामा ही शियोधन है नहीं मानते तो आपको अपना दूसरा कोई पिठाल दो अपने बदले में जुआ की मार होने लगी शलके फांसे से दोस्तों शलके फांसे अरे पहली बार तो धर्मन यारे मड़ बाल तो दादा लगाई मड़ माल लगाई पहली बार जाके खोंटे आई ऐसी निले के पल में हाई गमाई महराज दूती में दियों खजाना है और हाथी घोडा पक्षी तक चोथे में दीबाना है भाईया बिप्र मंडली पुरत दाई दाऊ पे धर नहीं है यारो बिप्र मंडली पुरत दाई पे राजाने धर गई है यहां तक है दोस्तों खजाना हाती घोड़ा सब कुर रख दिया है लेकिन लगाने की देर थी जाने में देर नहीं क्योंकि यह फांसे दो सखनी किते वो चलके थे अंत में विप्रों की मंदली लगा दी जो भीम ने देखा एकदम भीम कहने लगे भाईया दाव तो पूरा हो चुका अब चलो सौच उच करने के बाद में सौच हो आओ संध्या कर लो उसके बाद दाव लगाओ धर्मराज उठने को हुए सोई चांदार चोकडी ने तालिया बजा करके कहा कि क्या सेर दुम को दुका के भाग रहा है उतरी हुई कमान फिर चड़ गई यहां तक है दोस्तों कि सारी धंधोलत जुआ में लगाने के बाद महराज ने द्रोपती को भी लगा दिया कि द्रोपती भी चली गई अब तो महराज धर्मराज के छक्य चूट गए दीबाने से घूमने लगे और खम था उससे ठकरा के जमीन पर गिर पड़े दिरियोधन कहने लगा अब आप लोग बड़े दिमाग से बैठ जाईए द्रोपती तुम लोग उन्हें हार दी है उसी समय दूसा संसिका भाईया दूसा सन हाँ गया धरम से मिलन को एक रोज में बंधु पंचाली ने हमसे कही भय अंध के अंधु एक दिन जब मैं अस्मेद यज में गया था तो द्रोपती ने हमसे यह कहा था अंधा के अंधे हुए पल पल होती अबेर करो मति देर महलकों जैयो और उखके सपकर के खेंचिके द्रोपती गुभया लईयो आदे द्रोपती लईयो द्रोपती लईयो द्रोपती लईयो अब के सपकर के खेंचिके द्रोपती भया लईयो और क्या चार ए सारी ले उतार नगिन करनार हमें दिखलाईयो अज़ पंड सुवन को मान गुमान घटाईयो अज़ पंड सुवन को मान गुमान घटाईयो परीतनी सुनिया जब पंडनने लीली यलार पेत नहीं जाई काए मेरी धीरे धीरे कथा याद यांगे कूँ बड़ी रई है मेरी धीरे धीरे कथा मित्र यांगे कूँ बड़ी रई है मेरी धीरे मेरी धीरे मेरी धीरे धीरे कथा या भया एक दम से कहने लगा है द्रियोधन पलपल होते अब एर करो मत देर बहल को जाओ और तुम केश पकड़ के खें तो द्रोपती को सबा के अंदर लाओ और भाईया दूसा सन उसकी सारी को उतार के उसे नंगा कर दो और मेरी जांग पर बिठा लो एन पंडबाउं का घमंड चकना चूर हो जाए और क्या कहा आरे सोनो भाईया आज्यारे कारी दूसा संच द्रियोधन बोला आरे सोनो भाईया मेरे आज्यारे कारी और तू दूसा साने बाले धारी अरे ला पाकरी द्रोबत ये नारी अरे नारी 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 और बादू में गीति लई है सारी खुले सब्दों में कहने लगे भाईया द्रोबती को पकड़ के मेरी सबा मिलाओ हमने उसे बाजू में जीत लिया है और क्या बोला तुम दूसा सन अब जाईयो रे मत दे रह उवेरन लगाईयो कहने लगा द्रियोधन ए दूसा सन तुम जाईयो रे मत दे रह उवेरे लगाईयो महलन से जबरन खेंत के दो पती भाईया लईयो मेरा पीर कल नहीं पड़े रही बातन पे ओ छाती सीतल होई कनंगी देखूं आखिन के भोले भाईया रे भोले भाईया रे गोरी गोरी काया सूर जेसी है मेरो दिया रादे धाके धाके होई मेरे भाईया रे सुन्दर नार बात पूंगे सी है मेरो दिया रादे धाके धाके होई भोले भाईया रे सुन्दर नार बोतो बेगा खुले सब्दों में कहने लगा जवरदस्ती पकड़ के लिया भाईया मुझे चेन यह बाद इंसरजाद ने इसने यह कहा था कि अंधा के अंधा ही हुआ अम मेरी चाती ठंडी होगी जब द्रोपती को नंगा अपनी आँखों से देखूंगा दोस्तो जो इतने बचन कहे हैं जितने वाँ सज्जन बैठे हुए थे महत्मा बैठे हुए थे ब्राम्मर बैठे हुए थे सब की आँखें छलक आई और खड़ा हो गया कण का भाई ये कण से भाई चारे कर इसता मानता था वैचे द्रियोधन के खास भाई था विक्रण और कहने लगा भैया कण हां बड़े भैया द्रियोधन की बातों को सुने हो तूम ये नारी नरक निसानी है और गर फूल समझ अपनाएगा और फूल तो फूल ना हो पाया काटा खुद ही हो जाएगा हाथ में फूल की जगह पर काता हो जाएगा कैनो इस दिर्योधन को रोक लो अरे चाचा विदू रुकाएं ठारे हुई आए आँखे नो बहराईती नीरा की धारे अरे हिलकी भर कें बोलन लागे काए तू बंशु तू दिये बिगारी इतनी सुनी तब विदूर है गाओ ठारो जन सुनी पाप की बात चड़ो तन जारो महाराज भिदूर को काप गाओ ही ओ तुम करो पाप की बात जुआ बुजने राजा को दी ओरे तिरियो धन दो दिन में जबानी तेरी धल जाएगी ओरे तिरियो धन दो दिन में जबानी तेरी धल जाएगी तेरी धल जाएगी जबानी तेरी धल जाएगी ओरे तिरियो धन दो दिन में जबानी तेरी धल जाएगी ओरे तिरियो धन दो दिन में जबानी तेरी धल जबाब दिया विक्रण की बात को जो सुना है तो चाचा बिदुर कहने लगे अरे दिरियो धन ये पाप की बातें तुम क्यों कर रहे हो ये जबानी के नसा में तू नहीं सोचता लेकिन एक औरत की यहां बड़ी बिलक्षन होती है तो इस सांतुन कुल के परवार में क्या कलंक पैदा हुआ है सुने बिदुर के बेन सुरक भायने न सकुनी बहुँ ठारो सकुनी बोलो तू भलो अनोखो आई गाउरे सिच्चा भाया बारो तू अच्छो सिच्चा बारो आओ और कहने लगे सकुनी बोला अरे बाद न तू का गाओ तो द्रोपती न दाओ तो ज्वाबु करारो ज्वाबु करारो जन कहिए अन्द के अन्द गजबु करिदारो जन कहिए अन्द के अन्द गजबु करिदारो बेड़े सकुनी कहने लगा कि बाद दिन तूंका गयो द्रोपती ने दियो के ज्वाब करारो जैने कही अंद के अंद के जब कर डालो अरे नालाइक अरे उठी जाओ ही अनते भाई अरे उठी जाई ओ ही अनते भाई और तुमें कोने लओ है पुलाई अरे कोई नाई अब काउगो भाई भाई गजब भाई अरे हाई पर यह दूद में खाताई अरे सून सानहा बंगला में हुई आई नाई मसोरे तलत भनाई अरे भी समदोन अक्रपा तो चारी हाई गयते सब नीचे कुने घा धुकाई अरे ये धीरे धीरे यार मेरे धीरे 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 धीरियो धनव बोलो ऐसे बेने सबा में धीरे धीरे हाँ खुले सब्दों में कहने लगा शकुनी कहने लगा बाद दिन तूंका गयो द्रोपती ने दियो तो ज्वाब करारो जन कहीं अंद के अंद गड़ब कर डालो तारी पीती हसी उड़ाई का जामे इजत नहीं अरे अब को काउं को भाई पर यह दूद में खटाई इसकी बाते मत सुनिये जाईए भाईया दूसा सन मेरी मूँ की तरब क्या देख रहे हो दोस्तों जो इतने बचन सुने तो दूसा सन क्या बोला दूसा सन कर जोर के कहीन और चरन सिरनाऊं मैं केस पकड़के भाईया रेके द्रोपत फोरन लाऊं कहने लगा चिन्ता मत करो भाईया आरे द्रोपती लाऊं द्रोपती लाऊं द्रोपती लाऊं द्रोपती लाऊं मैं केस पकड़के भाईया रेके द्रोपती फोरन लाऊं और क्या कहा ए मैं ते सबी कलेश पकड़िकें केस न गिन दिखलावी हाई मैं तू सकल कलेश पकड़िकें केस न बिलम लगाऊं मैं आज उस सबा के बीट न गिन दिखलाऊं बहिया चिंता न करो अभी जाता हूं द्रोपती को केस पकड़के घचीत के लाता हूं और भरी सबा मुझे नंगा करके दिखाऊंगा जो इतने बचन सुले हैं दोस्तों दिरियो धाना खुशी मनायो है भरी ये तकांधती पतायो है भाया मेरो मैया को ज्यायो है मेरे हर दमका में आओ है भाय याद रहे दोस्तों दूसा सन कहने लगा भाया चिंता न करो मैं अभी जाता हूं और द्रोपती को पकर के भरी सवा मिलाता हूं नगिन करके तुम्हें दोस्तों सोई द्रियोधन ने अपने भाया दूसा सन को च्छाथी से लगा लिया और क्या बोला कि भी मसेन है भारी बालकारी को पें पंदन को बद बार जाए ना देखो भाया मोपें मेरे पीर बड़े भारी रडबंका है और मानत नहीं तनक हमसे पंदर सुतसंका है और जवाब दिया भाया कशकत है मेरे बंद जिगर में भारी कुई इच्छा पूरन कर दे बिरन हमारी मेरे पीर सभी में बदले लेऊं चुकाई ओ नई हमारे घर के पंदर दुषम नहें तो अगाई भाया बहुत दिनन में जाओ लगो मेरे दिल की बतिया है आरे दिल की बतिया है मित्र मेरे दिल की बतिया है भाया बहुत दिनन में दाओ लगो मेरे दिल की जब आप दिया है भाया दूशा सन भीम नकुल शेय देओ अरजुन ये इतने बलवान है कि मेरी संका नहीं करते आज मेरा दाओ लग चुका है द्रोपती को नंगा करके जब मैं अपनी जांग पर बिठा लूँगा उस समय मेरी छाती का डाप पूरा हो जाएगा दूशा सन कहने लगा भाया द्रियोधन चिंता ने करो मैं जा रहा हूं और चला है दूशा सन सुन दूशा सन बलबान चल दियो जवान महलकों धाओ और द्रोपती के जब शिव रव में के पंचो पापी आओ जहां पाप द्रोपती पंडवाओं का शिव लगा हुआ है दूशा सन आया जब द्रोपती ने देखा तो द्रियोधन की पत्नी भान मती उस शिवर में रुकी हुई थी भान मती आंगे बरके कहने लगी देवर की तुम कैसे दूशा सन कहने लगा भावी तुम अड़ जाओ मैं द्रोपती भावी से कुछ बातें करना चाहता हूँ भान मती कहने लगी लेकिन द्रोपती को देख करके दूसर शन बोला लेकिन दोस्तों दूसर सन की आँखों को देख करके द्रोपती समझ गई की डाल में काला है अर द्रोपत से कई बात चलो मेरा साथ बचन फर्माओ बचन फर्माओ कोई दिरियोधन महाराज तुम्हें बुलबाओ जब आप दिया भावी द्रोपती द्रोपती बोली यहां बोलो महराज द्रियोधन ने आपको बोलाया है दोस्तों जो इतने सब्द सुने दूसा सान की सुनबानी है जाके भाओ पेट में पानी है सुने जन मोटी हिर्दे में जानी है विधे ना हाई कैसी खानी है जने जब आप दिया एक बात बताओ देबर जी मैं यह जानती हूँ के सबा में छट्रीयों का काम है और तों का कोई काम तो होता नहीं कि लेकिन फिर द्रियोधन महराद ने मुझे क्यों बुलाया और एक बात और भी बता दूंगा अगर आपको बुरी ने लगे क्या जा बैथे भी समों करणरे कै सुन ले ओ दिवर हमारे में बहान बिल्कुल जाओं सरण तिहारे महाराद सबा में है छत्रिन को काम और अगर हमें ले चलो तुमारो होए नाम बरनाम लोहरे देवरिया लोहरे देवरिया सबा में छत्रियाव बैथे हैं बाचीरियान ने को है के जो काम लोहरे देवरिया सबा में छत्रियाव बैथे हैं बहां और दिको है क्या काम भोले देवरिया सबा में छत्रियाव एक बात हमें बता दीजिए जहां भी समकर्ण कृपा चार द्रोना चार धतराश्ट जैसे बैठे हों उस सवा में भला इस इस तरी का क्या काम है और एक बात और बता दू महाराज कि अगर हमें बुलाया है तो कोई कारण होगा अरे सिरधुन द्रोपत कहे द्रगन जलब है बचन फरमाई संग जाऊं सवा के बीचरे के लाज तो मोकों आई बहुँ लाज लगे जी मुझे देवर जी ओ घटे तुम्हारो धर्मन नष्ट होई कर्म सुनो चितलाई सुनो चितलाई देवर बलते रप्रता पुरे के जय सवाई नसाई एक बात और बता दूं सही बात तो है कि मुझे इतनी सर्म लग रही है कि मैं उस सवा में जाकर के कैसे मूँ दिखाऊंगी और आपका बल और तेज जो भी बेबब है सब नष्ट हो जाएगा और क्या बोली द्रोपती अरे पांडव को रब एक सम जानो कोरबु पंडबु येक सम जानो और मोई दासी अपनी मानो अरे मत ऐसे बचन रे बखानो बखानो गजब भो बखानो अरे देबर जे हद मत थानो और रो करके बोली आदभान मत द्रियोधन की पत्नी की तरब देख करके द्रोपती बोली दीडी रोको और जे देवर आंगे हैं दीडी रोको जे दिवर जिन अमानत हैं दीडी रोको बान मत देख करके कहने लेगी द्रोपती दीदी तुम्ही रोक लो कैसे सबा में बेन में जाऊं देवर जेठन के सन कैसे जाऊं भीशम ससर को मों कैसे दिखाऊं मोई सबा में लग रहो धोको है रोको रोको दीदी रोको दिवर आंगे पड़ रहे हैं दीदी रोको और कहने लगी सब बैठे जेवर जेट सबा में मेरे दूसा सन कैसे सन चलू में तेरे मेरे दिवर न पकड़ो हाथ धरम होई चीन और कान खोले के सुनो के दिवरा मैं हूँ बसन मली रोकर के द्रोपती बोली देवर जी महिना में चार पास दिन आउरत के लिए बहुत बुरे होते हैं जिसमें अवरत को छूना भी पाप उसकी शाया भी नहीं पड़ने चाहिए और वही हालत मेरी है से मैं मुझे माप कर दो अरे जार अजुशुला पे मेरी दिवर आगन में कर दीजो आगन में कर दीजे दिबर मोई माफ दो कर दीजे हाजाज अजुशोला पे दिबर महर आगन में बिड़े आज आखों में आशु भर के कहने लगी देवर जी इस रजशुला पे थोगी किरपा कीजिए सवा में जाना छत्रियों का काम है औरतों का काम नहीं है दोस्तों जो इतने बचन सुने एकदम से दूसरा सन की आखों में लोहु आ गया और क्याने लगा औरी पगली यह तिरिया त्यरत हमें दिखा रही है और घंग आ रही क्यों ओ पगली अरे घंग आ रही क्यों ओ पगली यहां तो बजुर का सीना है बेड़ा के भला मिमे आने से नाहर को कहां पसीना है क्यों घंग आ रही है ओ पगली दूसरा सन बोला यहां तो पछर का सीना है बेड़ा के भला मिमे आने से नाहर को कहां पसीना है नाहर को कहां पसीना है औरी बेब कूप वॉरत क्या भेड़ के मिमे आने से नाहर को पसीना आ जाएगा जो तो इस तरह से मिम्याओ घंग आ रही है मेरे सामने एक दम से आखों में आशु भर के कहने लगी द्रोपती देबर जी हमें एक बात बता दो कौन शींग रही हैं पसीना है पसीना है पसी हमें क्यों लिये जा रहे हो तो कहने लगा दूसर संसुनिये गोरी हमसा खेले सार गए तो हार द्रोपती नारी दन संपत तेरी सबाई रेके होई आई नारे हमारी ये बात है अब तो तेरी समन में आगे आ होगा अरे के भाई हमारी भाई हमारी भाई हमारी भाई हमारी धन संपत जोक चुहती रे सबाई आई नारे हमारी हमने जीतो तोई पढ़ाब मोई तु द्रोप धुलारी द्रोप धुलारी तेरे साइया बिलकुल हुई आई गोरी धीनाउं अरे भेकारी एक दम से कहने लगा दूसा सन औरी पगली तेरे पांचों पती भीकारी हो चुके हैं शारी संपत्व मेराजपत्व हो चुका है और तेरे पती न तुझे जुआ में हरा दिया जो एतने बचन सुन और दूसा सन बोला जवाब दिया सुन तुने दिर्योधन की हासी रेके एक दिन हाई की नी साय तु भ्रम्मे हो तुझे कोई शक हो तो तेरी शक मिटा दू दूसा सन बोला तुने दिर्योधन की हासी एक दिन की नी ताके बदले में तोई डचना दी नी महाराज कही तुने हाथे अंध के अंध हो ओ सम्मालिम पर जाई पर याई अधु अंधन के भंद और सुन ले तोकु नंगो करके आज सबा में नार दिखाएंगे तोकु नंगी करके आज मैं फिल में नार दिखाएंगे अरे नार दिखाएंगे ठरगती तुझे दिखाएंगे सबा में आज दिखाएंगे तोकु नंगी तोकु नंगी करके आज सबा में खुले सब्दों में कहने लगा औरी पगली उशी के बदले में तुझे दक्षणा आरपित की गई है आज अंदन के फंद में तुपड़ी है दोस्तो जो इतने बचन सुने हैं द्रोपती का कलेड़ा मूं की तर फाने लगा चारो तरब भूंकी हैंने की तरह देखने लगी और एक डम से भानुमती द्रियोधन की पत्नी के पैरों पर गिर पड़ यह बोली ओ भानुमती मेरी बेहने तेरे सयाने दुबादर फारो दे मेरी रच्छा करो ओ बानुमती मेरी बेहने तेरे पाला मैने दुबादर फारो दे अजु सवा में नंगी ओ तेवरानी गजब करो अति भारो दे ओ दीदी ने कमोई बचाई ली दे यही प्राथना मेरी रे ओ तेरे बेन मेरी दीदी अब नई रच्छा कर कोई मेरी रे मुझे बचा लो बेहन मुझे बचा लो देवर जी को रोक लो एक दम से दूसा सन करने गा भाबी फीदाच दोस्तो द्रोपती भानमती के पैर पकड़े थी ओ दूसा सन आंगे पर जोजन पकड़ी नारे ध्यक जोरी रे और थोड़ पैर ओरी पगली अब बन जा सब की गोरी रे भानमती के पैर जिस समय पकड़े द्रोपती ने दूसा सन आंगे बढ़ करके भानमती शिका भाबी तुम्हार जाओ भाईया की आग्या है लेकिन भानमती कहने लगी देबर जी मेरी एक बात सुनो दूसा सन बोला तुम क्या कहना चाती हूँ मैं ये कहना चाती हूँ अगर तुम देवी पर आँख उठाओगे तो कुत्ता की मौत मारे जाओगे दूसा सन तुम मेरे देवर हो मैं तेरी भाबी हूँ तो ये भी तुम्हारी भाबी है तुम्हें इस तरह से नहीं ले जाना चाहिए जाओ अपने भाईया से कह देना का अगर भुला रहे तो खुड चले आएं ये भानमती के अग्या है दूसा सन कहने लगा भाबी तुम म नहीं हो ये बात अगर मैं भाईया से जाकर कहूंगा तो तुम्हारा हाल अच्छा नहीं होगा लेकिन दोस्तों एक बात और भी बता दूँ द्रियोधनतनक क्रूर था कि भानमती समझ चुकी थी कि अगर ये बात इन्होंने कह दी जाकर तो हो सकता है कि हमारे साथ वी अव दूशा जन कहने लगा भावी द्रियोधन तुम्हारे पती है मेरे भाई बड़ा भाई पिता की समान होता मैं अग्या का पालन कर रहा हूं द्रोपती को लेके ही जाऊंगा दोस्तों हाथ जोड़के द्रोपती कहने लगी दीदी तुम चुप हो जाओ मुझे देवर जी से एक बात पूचनी है दूसरा जन करने लगा पूचो और उसके साथ चलो चूचिरा करने की ज़रूर नहीं है तुम्हारे लिए भेरियां नहीं बढ़ेगी चेरियों की कोई इज्जत नहीं होती तुम आप चेरी हो चुकी हो कहे द्रोपती बात जोरे दो हाथ बचन उच्यारो तुम क्यों नहीं देवर कर रहे हो अब थर्षव अरे हमारो थोड़ा तर्ष करो देवर की कियों नहीं तुदेवर कर रहे हो तुम तर्ष हो अरे हमारो लेतलो मोई बरबार सभी सर्दार जुरो दल भारो जुरो दल भारो जां बैटे भीसम सतुर उरे के करण है गेत हमारो और देवर बात सुनो लुक मेरी हम अब साथी रही बताई और भीसम सतुर गेत तो करण है कैसे हम को चलो लिबाई खुले सब्दों में कहने लगी जां बैठे देवर जेट शशोर ऐसे सरदारों के बीच में मुझे बहुत सर्म लगेगी और क्या बोली अरे मत पकड़ो मेरी बैया अरे मत पकड़ो मेरी बैया बैया जजब भो बैया देवर परू में तुम्हारी बैया अरे ले मान मेरी सासु का छईया छईया गजब भो छईया क्या हुआ? अरे होनी की बदर्या छाए गई है धीरे धीरे अरे होनी की बदर याथ छाई गई है धीरे धीरे राम सर्ण की छाती थर आए गई है धीरे धीरे कहने लगी द्रोपती करना जेठोर भीषम सचुरहे करन जेठी अरे भीषम सचुरहे भीषम सचुरहे आधार लाज नहीं आए रही है धीरे धीरे अरे होनी की बदर याथ छाई रही है धीरे धीरे आमकी दार उने कुहिलिया बोली पपिया बोली गोपी परादारे अरे द्रोपती रोई ये जब तो पापी पे बादा पे काप गए ते आधारे क्या बोला दूसा सम औरी पगली आशू कैसे तरी आखों में जरा एक बाद अपने चाहेते को तो देख ले और रंगु भरी रसु भरी रंगु भरी एसी बात तुमी क्यों करी हाँ रंगु भरी रसु भरी रंगु भरी अन्दन के फंद में परी है दानी अन्दन के फंद में परी है रानी बीतत ये मोय घरी घरी रंगु भरी रसु भरी रंगु भरी हाँ पांच पतिन की दूशा सन बोला तू तिरिया है पांच पती की तू तिरिया है तू तिरिया है अरे तू तो नगी नासी है जरी रंगु भरी रसु भरी रंगु भरी हाँ अरे पगली तुझे तो चलना ही पड़ेगा और ये भी याद रख लें कि चूचिरा करने से कोई फाइदा नहीं तू तो पांच पतियों की ओरत है और तेरे पती तुझे जुआ में हार चुके हैं और अगर जो कहना है तो अपने चहेते से कहना हमसे कहने कि तुझे क्या दरुवत है दोस्तो एतने जो बचन सुने हैं तो रोकर के द्रोपती बोली देबर जी एक बात बता दो मुझी मैं तुम्हारे साथ चल दूँगी कौनसी बात आहां रोए रोए के द्रोपत ने तो भाईया बचन आवे उठा दे सुनो देबर जी मैं दाशी देबर पईया अब तो पर रहे हाए तुम्हारे मैं देबर साथ तुम बात बतायो मुए अदेबर तुम मो को बतलाई अब कैसे बोहारे मुए कैसे हार गए जुआ मैं देबर पूछू दोई और कहने लगी अगर वो हार गई तो मुझे एक बात बता दो देबर जी क्या देबर तुम मो को भेद बतायो सारे पहले पती हारे मोई बाद में हारे यह बताओ पहले मुझे हारा दी या तब हारे हैं या मेरे पती पहले हार गई महाराद की पहले हारे धर्म कुमार और मोती छे हारन को देवर उने नहीं अधिकार भोले देवरिया मोपे तरस निके करिनी जो जा भाबा देवरिये समझाई भोले देवरिया थोड़ो तरस निके करिनी जो तेरी भाबा देवरिये भी लखाई भोले देवरिया थोड़ो तरस निके करिनी एक दम से द्रोपती नहीं पूछा कि मुझे एक बात बता दो देवर जी मैं पहले हारी या खुद हार गए उसके बाद मैं हमें दाव पर लगाया अगर पहले हार गए धर्मराज उसके बाद हमें दाव पर लगाया तो देवर जी में तुम्हारे साथ इसलिए नहीं जाओंगी कि जब स्वैम हार गए तो उनका अधिकार क्या है हमें दाव पे लगाने का दूसा संक्राने लगा ओरी पती बिर्ता हमारी बास सुन क्यों रही बात बनाए तू हमें बढाए क्यों नीत रही है मैंने राजी ते नकती दोते कितनी देर से कही है अरे के नार कही है नार कही है नार कही है मैंने नार कही है मैंने राजी ते केता ने तो बार यार कही है और बहुत सुने उपदेश पकड़ के कैसा तू जाए रही है जाए रही है तुम्बों से तिरी आचर तो तो रचाए रही है और मैं बताओं पति दास भाए अब मेरे हैं नाई संग चलाती तू मेरे हैं पति जबाब दिया है द्रोप ची कहने लगी ओरे पापी पति दास भाए अब मेरे हैं नाए संग चलू में तो तेरे हैं पापी क्यों दे तुम्हेल में देरे हैं दू सासन भाग सपेरे हैं क्यों एक दम से जबाब दिया दूसरा सन्ने के औरी पगली तू हमें बातों में भुला रही हैं तुझे अभी चलना होगा तेरे ओप देस हमने बहुत सुन लिए हम तेरे केस पकड़ के तुझे ले जाएंगे